नवश्कार आप देख रहे हैं बिस्तक और मैं हूँ आपके साथ हुशाल शर्मा अडानी ग्रूप की कंपनी अडानी पोर्ट को लेकर एक बड़ी ख़बर सामने आ रही है यह वही कंपनी है जिसने आप निवेशकों को एक महीने में 23 फीजदी तो 6 महीने में 43 फीजदी का बंपर रिचरन दिया है अगले हफते कमपनी की एक एहम बैठक होने जा रहे है, इस बैठक में कमपनी कई एहम फैसले ले सकती है, जिसका असर कमपनी के शेरों पर परसकता है अब अगर आपके पास अडानी पोर्ट का शेर है या निवेश करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपको हमारा ये वीडियो अंतक जरूर देखना चाहिए अडानी पोर्ट और स्पेशल एकनॉमिक जोन अगले हफते बॉर्ट के जरिये पैसे जुटाने पर बैठर करेगी APSEZ का बोर्ट 3 जनवरी 2024 को बैठर करके प्रिफरेंशियल अलॉर्टमेंट और पब्लिक आफरिंग या दोनों के जरिये बॉर्ड जारी करके पैसे जुटाने पर चर्चा करेगा कमणी ने मंगलवार को एक्सचेंज फाइलिंग में इसकी जानकारी भी दे दी है इसके अलावा कमणी ने जानकारी दी है कि इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने उसकी 1852 करोर रुपे की NDC और 1000 करोर रुपे के बैंक लोन और 6700 करोर रुपे के कमर्शियल पेपर पर रेटिंग को बरकरार रखा है वही 5000 करोर रुपे की NDC को इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने डबल ए प्लस स्टेबल रेटिंग दी है वही इकरा ने 7000 करोर रुपे की NCD को और 10,020 करोर रुपे की बैंक लिमिट की रेटिंग को डबल ए प्लस रेटिंग को बरकरार रखा है बता दे इस महीने ही 12 दिसंबर को अडानी पोर्ट ने बॉर्ड और प्रिफरेंश शेरों को जरिए 5,250 करोर रुपे जुटाने की मंजूरी दी थी इसके तहट कंपनी नॉन कनवर्टिबल डिवेंचर के जरिए 5,000 करोर रुपे और प्रिफरेंश शेरों के जरिए 250 दशमनो 2 करोर रुपे जुटाने की योजना बनाई थी अब आपके फाइदे की बात यानि आपके पास अडानी पोर्ट का शेर है तो आपको क्या करना चाहिए ब्रोकरेज हाउस के मताबिक अडानी पोर्ट के शेरों में तेजी आ सकती है और ये निवेशकों को मुनाफ़ा दे सकता है फिलाल ये शेर 1027 के लेवल के आसपास ट्रेड कर रहा है लेकिन आगे इस शेर में तेजी देखने को मिल सकती है यूबियस ने अडानी पोर्ट अन स्पेशल एकनॉमिक जोन लिमिटेड पर कवरेज शुरू कर दिया है ग्लोबल निवेश बैंक ने अडानी पोर्ट पर नूट्रल रेटिंग दी है ब्रोकरिस ने इसका टार्गेट प्राइस 1175 रुपे रखा है रिपोर्ट में कहा गया है कि अडानी पोर्ट अपने छेत्रिये कॉम्पेटिटर की तुलना में प्रीमियम पर कारोबार करता है अब जाते जाते कंपनी के शेरों का हाल चाल ले लिजे अडानी पोर्ट के शेर पिछले 5 दन में 6 फीजदी तक तूटे हैं वहीं महीने भर में ये शेर 23 फीजदी तक चरहा है पिछले 6 महीने में इस शेर ने 42 फीजदी और एक साल में इस शेर 25 फीजदी तक चर चुका है एक साल में 28 फीजदी और पिछले 5 साल में इसने 166 फीजदी की तीजी आई अब हमने आपको इस शेर के बारे में तमाम जानकारियां दे दिए शेर बाजार में निवेश करने से पहले अपने financial advisor की सला लेना ना भूले इसी तरह बिजनस जगत से जुरी तमाम ताजातरीन खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे बिस्ता कर दो, अधने बिस्ता